नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तेलंगाना बसपा अध्यक्ष RS प्रवीण का चैप्टर क्लोज हो चुका है। RS प्रवीण का काला सच सामने आ चुका है। RS प्रवीण देश के सामने, बहुजनों के सामने बेनकाब हो चुके हैं। दोस्तों, अब RS प्रवीण के बारे में एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर यह है कि बीएसपी को धोखा देने के बाद, मायावती जी को धोखा देने के बाद, मायावती जी की आंखों में धूल झोंकने के बाद अब RS प्रवीण केसीआर की पार्टी बीआरएस में शामिल हो गए हैं।
అందరు కూర్చోవాలి అందరు కూర్చోవాల్సిందిగా విజ్ఞప్తి. ఇప్పుడు ఇప్పుడు
जी हां दोस्तों, हो सकता है ये खबर सुनकर आपको शौक लगा हो, लेकिन दोस्तों मुझे ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि मुझे पहले ही इस बात का अंदाजा हो गया था कि यह व्यक्ति चुनाव लड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है।
బహుశా.
तो इस समय की सबसे बड़ी खबर, बसपा के अध्यक्ष रहे RS प्रवीण अब बीआरएस ज्वाइन करने जा रहे हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि यही RS प्रवीण जब तेलंगाना में विधानसभा का चुनाव हुआ था तो इनको बाकायदा मायावती जी ने इनके सर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया था। और ये तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगा, ये तस्वीर देखिए, इस तस्वीर को दोस्तों कौन भूल सकता है। ये तस्वीर काफी शेयर की जा चुकी है, इसको कई बार लोग देख चुके हैं और ये तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल है। इसलिए भी वायरल है क्योंकि मायावती जी ने अपना हाथ इनके सर पर रखा था। क्यों? क्योंकि ये खुद को सौरव कहते हैं, दलितों के हीरो कहते हैं, बहुजन समाज के लिए लड़ाई लड़ने की बात करते थे, बड़ी-बड़ी बातें करते थे। लेकिन अब RS प्रवीण का जो सच सामने आया दोस्तों, वो यकीनन हैरान कर देने वाला है। दोस्तों, आपको याद होगा कि RS प्रवीण ने मायावती जी से बिना सलाह मशविरा किए केसीआर की पार्टी बीआरएस से गठबंधन कर लिया था और इस फैसले में कहा जाता है कि राम जी गौतम जी की भी भूमिका रही थी। दोस्तों, बसपा अध्यक्ष RS प्रवीण लगातार ये कहते रहे, कोशिश करते रहे कि मैं केसीआर की पार्टी से गठबंधन कर रहा हूं। उसके बाद इन्होंने गठबंधन का ऐलान भी कर दिया और यहां तक कि सीट का बंटवारा भी कर दिया। सीट का बंटवारा करते हुए दो सीटें ले ली, एक नगर कुरनूल और हैदराबाद। लोगों ने कहा अरे मती मारी गई है क्या, ये हैदराबाद सीट लेंगे जहां से ओवैसी को बीजेपी नहीं हरा सकती है और ये चले हैं ओवैसी को हराने। तो ये RS प्रवीण की अपरिपक्वता को दर्शाता है दोस्तों। RS प्रवीण के जो दिल में था वो अब सामने आ चुका है। RS प्रवीण को लोग हीरो मानने लगे थे बहुत कम समय में। 2021 में RS प्रवीण ने बीएसपी ज्वाइन की थी, आईपीएस की नौकरी छोड़ी थी। तो लोगों ने कहा चलो दलित समाज का है और दलित समाज की बात करता है, बाबा साहेब कांशी राम जी की बात करता है, बहन जी को अपना गुरु मानता है, चलो ठीक है, बसपा का अध्यक्ष भी है। अब मायावती जी ने इन्हें मुख्यमंत्री का चेहरा भी बना दिया, तो लोगों ने एक्सेप्ट करना शुरू किया।
लेकिन जिस तरीके से आनन फानन में बिना मायावती जी की हामी के इन्होंने तेलंगाना में केसीआर, जिसे बहुजन समाज कहता है, ये तो संविधान बदलने की बात करते हैं, उस केसीआर से जाकर इन्होंने हाथ मिला लिया। और इनके हाथ मिलाने से पहले चंद्रशेखर भी गए थे। चंद्रशेखर जब केसीआर से मुलाकात करने गए थे तो आपको याद है किस तरीके से चंद्रशेखर को आलोचना का सामना करना पड़ा था। और यही RS प्रवीण 2023 में जब मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार थे बसपा की तरफ से, तब ये केसीआर के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे, कहा जा रहा है। लेकिन अब कहा जा रहा है ये केसीआर को जिताने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे, नहीं तो बसपा तेलंगाना में और अच्छा प्रदर्शन करती। दोस्तों, जिस तरीके से आनंद फानन में मैगी की तरह अचानक दो मिनट में गठबंधन हुआ था, अब फाइनली फाइनली वो गठबंधन टूट गया है। मायावती जी ने उस गठबंधन को खारिज कर दिया है और जो इस्तीफा RS प्रवीण ने दिया था वो तो एक्सेप्ट हो चुका है। इस्तीफा बहुत पहले आ गया था, एक्सेप्ट अब जाकर हुआ है। और RS प्रवीण का ये ट्विटर देखिए आप, पहले मायावती जी की फोटो हुआ करती थी, लेकिन अब देखिए पूरा खाली है। अब इन्होंने बसपा से अपना पूरी तरीके से RS प्रवीण ने नाता तोड़ दिया है। कहीं पर भी बसपा का इस शख्स ने जिक्र नहीं किया है कि मैं बसपा का सदस्य था, बसपा का अध्यक्ष था या मैं सीएम का चेहरा था, कुछ नहीं। पूरी तरीके से अपने आप को बीएसपी से इस शख्स ने अलग कर लिया। ये ट्विटर बहुत कुछ बताता है दोस्तों। ऐसे लगता है जैसे किसी ने अभी अभी नया ट्विटर बनाया हो, ट्विटर हैंडल बनाया हो। इसने अपनी पहचान बीएसपी से एकदम अलग कर ली है। और जानते हैं, जब तेलंगाना में गठबंधन टूटा या तोड़ दिया गया तो इस शख्स ने मायावती जी को लेकर बहुत बड़ा बयान दिया। क्या कहा? बसपा ने बीजेपी के दबाव में बीआरएस से गठबंधन तोड़ दिया, इसलिए मैंने पार्टी छोड़ी। यह शख्स यहां तक जाकर बात करता है दोस्तों कि बीजेपी के दबाव में बीआरएस और बीएसपी का गठबंधन टूटा है, मायावती जी ने इसलिए तोड़ा है। इसी को लेकर दोस्तों बहुत ज्यादा नाराज हुए मायावती जी के उत्तराधिकारी आकाश आनंद। उन्होंने एक ट्वीट करके लताड़ लगा दी RS प्रवीण को। RS प्रवीण जैसे नेताओं के चेहरे से नकाब उतार दिया है आकाश आनंद ने। क्या कहा, जरा गौर से आप लोग सुनिएगा। मीडिया में आए RS प्रवीण के बयान को सुनकर काफी दुख हुआ। बीएसपी का कैडर और सभी पदाधिकारी भली भांति जानते हैं कि गठबंधन का फैसला हो या उम्मीदवार, सभी फैसले की सूचना बहन जी खुद मीडिया को देती हैं। लेकिन तेलंगाना के मामले में जिस तरह से प्रवीण जी ने अपरिपक्वता का परिचय दिया, वो पार्टी की नीतियों और कार्यशैली के खिलाफ है। संविधान बदलने की बात करने वाली पार्टी से बीएसपी का गठबंधन बाबा साहेब के मिशन के खिलाफ है। बीजेपी के दबाव में गठबंधन तोड़ना तो दूर, बीएसपी ऐसे लोगों से बातचीत करना भी पसंद नहीं करती है। प्रवीण जी और यूपी के एक युवा साथी भी दलित राजनीति के विरोधियों की साजिश का शिकार हो गए। यहां पर मैं क्लियर करना चाहूंगा दोस्तों, यूपी के एक युवा साथी भी यहां चंद्रशेखर का नाम नहीं लिया है आकाश आनंद ने, लेकिन साफ तौर पर आकाश आनंद ने चंद्रशेखर को यहां पर कहीं ना कहीं निशाना साधा, उनके ऊपर निशाना साधा है कि चंद्रशेखर भी दलित राजनीति के विरोधियों की साजिश का शिकार हो गए और संविधान विरोधियों के झांसे में आ गए। लेकिन बीएसपी के लोग बहुत समझदार हैं, वो इन संविधान विरोधी लोगों की साजिशों को अच्छे से समझते हैं और कभी भी इनके झांसे में आने वाले नहीं। तो दोस्तों, आकाश आनंद ने जहां ऐसे नेताओं से बचने की सलाह दी है, बहुजन समाज को कहा है ऐसे नेताओं से दूर रहें, तो वहीं RS प्रवीण ने भी आकाश आनंद को जवाब दिया। प्रिय आकाश जी, मुझे अभी भी बहुत दुख हो रहा है, लेकिन पार्टी और आदरणीय बहन जी का सम्मान को ध्यान में रखते हुए तेलंगाना में गठबंधन का फैसला कैसे लिया था और जिन हालत में मुझे बसपा से बाहर आना पड़ा, उन परिस्थितियों के बारे में मैं ज़रूरत से ज़्यादा अपनी समाज को बताना नहीं चाहता, सिर्फ समय ही बताएगा। यही है मेरा परिपक्वता। आपको ऑल the best, जय भीम। तो दोस्तों, यहां देख रहे हैं आप, आकाश आनंद को भी जवाब दे रहे हैं RS प्रवीण और अपने आप को परिपक्व साबित कर रहे हैं। यानी जिस तरीके से चंद्रशेखर ने केसीआर से जाकर मुलाकात की, वो केसीआर जो संविधान बदलने की बातें कर चुके हैं, उन पर लेबल लग चुका है, उससे जाकर मुलाकात कर चुके हैं चंद्रशेखर। जबकि चंद्रशेखर भी तो खुद को कहते हैं अंबेडकरवादी, कांशीराम जी हमारे अभिभावक हैं, इस तरह की बातें करते हैं। इसलिए यहां पर ना सिर्फ RS प्रवीण को लताड़ा है आकाश आनंद ने, बल्कि चंद्रशेखर आजाद पर भी यहां पर हमला बोला है। तो दोस्तों, इस समय की सबसे बड़ी खबर ये मिल रही है कि जो RS प्रवीण हैं उन्होंने बीआरएस ज्वाइन कर लिया है। इतना रुतबा दिया बीएसपी ने उन्हें, उन्हें सर आंखों पर बिठाया, मायावती जी ने सर पर हाथ रखा, और आज एक सीट के लिए, एक सीट पर चुनाव नहीं लड़ पाने की वजह से इन्होंने अपना रंग दिखा दिया। दोस्तों, इसको लेकर बहुजन समाज बहुत ज्यादा नाराज है। कुछ लोगों की प्रतिक्रियाएं आई हैं, मैं चाहता हूं उनकी प्रतिक्रिया भी आप लोग सुनिए। बीएसपी सोशल मीडिया से लिखा गया है, एक होता है गठबंधन करना और एक होता है सरेंडर करना। RS प्रवीण ने बीआरएस पे आगे सरेंडर कर दिया और महज एक सीट पर पूरे बीएसपी को खत्म करने की साजिश रची। बहन जी ने समय रहते इसे भांप लिया। उनका बस एक ही लक्ष्य था, नगर कुरनूल, उनका मतलब RS प्रवीण का, नगर कुरनूल से सांसद बनना। इसके लिए बीएसपी की बलि ही क्यों ना चढ़ानी पड़े। ये व्यक्ति नौकरी में रहता है, ये व्यक्ति अपनी नौकरी छोड़ता है, बीएसपी ज्वाइन करता है, अंदर कुछ और चल रहा होता है। 2024 अंदर था, मन में कहीं ना कहीं था, इसलिए विधानसभा चुनाव को सीरियसली नहीं लिया गया, ऐसा कहा जा रहा है। सिर्फ सांसद बनने के लिए इस शख्स ने बीएसपी छोड़ दी है।
एक और ट्वीट है दोस्तों सूरज कुमार बौद्ध का, सुनिए। आखिरकार बंदे ने अपनी सस्ती बोली लगा दी। RS Praveen officially BRS join करने जा रहे हैं। सांसद बनने के लिए इन महाशय ने संविधान बदलने वालों के सामने सरेंडर कर दिया, शर्मनाक। तो एक सीट के लिए, एक सीट के लिए दोस्तों आप समझिए, आप ये समझिए कि तेलंगाना स्टेट का अध्यक्ष, बसपा अध्यक्ष, क्या हैसियत रही होगी, कितना रुतबा मान सम्मान बहन जी ने इस शख्स को दिया। लेकिन सोचिए एक सीट के लिए चुनाव लड़ने की लालच में कि ये संसद पहुंच जाएंगे, इन्होंने अपना पूरा जो प्रोफाइल थी अपनी खराब कर ली, अपनी जो विचारधारा थी उसे खत्म कर लिया, महज एक सीट के लिए। जो लोग कहते हैं कि बीएसपी सुप्रीमो गलत हैं, दोस्तों उन्हें भी इस खबर से सीख लेनी चाहिए। बीएसपी सुप्रीमो गलत नहीं है दरअसल, बीएसपी सुप्रीमो को दरअसल बदनाम किया गया है कि बीएसपी सुप्रीमो लोगों को पार्टी से निकाल देती हैं। अब देखिए इस शख्स ने क्या क्या किया, गठबंधन किया, गठबंधन किया, चलो कोई बात नहीं, दो सीट ली कोई बात नहीं, फिर चुनाव लड़ने की जिद करने लगे, चुनाव मैं ही लड़ूंगा। तो आखिर कितना फ्री हैंड कोई देगा? RS प्रवीण क्या मायावती जी से बड़े हो जाएंगे? जब सारे फैसले एक ही जगह लखनऊ से होते हैं तो क्या इन्हें मायावती जी से राय मशविरा नहीं करना चाहिए? अगर मायावती जी से रिक्वेस्ट करते तो क्या मायावती जी इनकी बात नहीं मानती? तो अकेले अकेले अगर बात करोगे, खुद सर्वे सर्वा बन जाओगे आकर दो साल में, तो दोस्तों ये किसी पार्टी में होगा नहीं, कोई भी पार्टी बर्दाश्त नहीं करेगी। बहरहाल दोस्तों, जो RS प्रवीण का काला सच है वो सामने आ चुका है, जो चेहरा है पूरी तरीके से बेनकाब हो चुका है। बहती हवा सा था वो, कहां से आया था वो, आपने गाना सुना होगा। तो एक था RS प्रवीण, मैं कहूंगा कोई था RS प्रवीण, क्योंकि इन्होंने बसपा से अपना हमेशा हमेशा के लिए जो रिश्ता था वो तोड़ दिया है। आप समझिए कितने बहुजनों की दोस्तों इनसे उम्मीदें रही होंगी। तेलंगाना के जो दलित समाज के लोग हैं वो कितना उम्मीद लगाए थे कि हमारे लिए एक हीरो आया है। आज इस शख्स ने अपनी प्रोफाइल से बीएसपी से ना सिर्फ नाता तोड़ा बल्कि तमाम बहुजनों से भी नाता तोड़ लिया। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसे लोगों के लिए दो शब्द आप लिखिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।